Madhya Pradesh में चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी के manifesto पर सियासी घमासान मचा हुआ है। एमपी कांग्रेस के अध्यक्ष और पूर्व सीएम कमलनाथ द्वारा बीजेपी के घोषणा पत्र को कांग्रेस के manifesto की नकल बताने पर बीजेपी के नेता और इंदौर एक से पार्टी के उम्मीदवार Kailash Vijayvargiya ने कांग्रेस पर जमकर हमला बोला है। विजयवर्गीय ने कहा है कि आपने जो भी वादे किए थे, उनमें से एक भी पूरा नहीं किया, लेकिन हमने जो भी वादा किया है, हम सभी पूरे करेंगे।
कोई बात नहीं, आपने किया, आपने कहा कि हम किसानों का कर्ज माफ़ कर देंगे, कर्ज माफ़ हुआ क्या? आपने कहा कि हम बेरोजगार नौजवानों को चार हज़ार भत्ता देंगे, चार हज़ार भत्ता दिया क्या? आपने कहा हम सेल्फ हेल्प ग्रुप की सारी महिलाओं का जितना कर्ज सब माफ़ कर देंगे, क्या उनका कर्जा माफ़ हुआ क्या? आपने कहा कि जितने भी शिक्षक, प्रोफेसर अस्थायी रूप से उसको सबको स्थायी कर देंगे, क्या एक आध शिक्षक को किया क्या? आपने जितनी बात बोली एक भी नहीं की। वो हम सब करेंगे जो हमने कहा है। तो आपके घोषणा पत्र में और हमारे घोषणा पत्र में अंतर इतना है कि आपका घोषणा पत्र डस्टबिन में डालने लायक है और हमारा घोषणा पत्र कंप्यूटर में डालने लायक है, जिसमें एक एक घोषणा का हम क्रियान्वयन कैसे करते हैं लोग देख सकेंगे।
वहीं कमलनाथ के बयान पर भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री नरेंद्र तोमर ने भी पलटवार करते हुए कांग्रेस पर गंभीर आरोप लगाए हैं।
Bharatiya Janata Party जो कहती है वह करती है। हमने पहले जो कहा वो करके दिखाया, कमलनाथ जी ने जो कहा वो करके नहीं दिखाया, तो झूठ पर पर्दा डालने की असफल कोशिश कर रहे हैं।
दरअसल बीजेपी के घोषणा पत्र पर कमलनाथ ने कहा था कि बीजेपी का घोषणा पत्र झूठ पत्र है। चुनाव से तीन दिन पहले पूरी तरह से नकल करके वो घोषणा पत्र जारी कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की कोई स्वतंत्र सोच नहीं है, कोई विजन नहीं है, इसलिए कांग्रेस की नकल कर ली। बता दें कि बीते 11 नवंबर को बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया समेत कई नेताओं की मौजूदगी में भाजपा का घोषणा पत्र जारी किया गया। भाजपा ने घोषणा पत्र को पार्टी का रोड मैप बताते हुए कहा कि हमारा उद्देश्य सिर्फ गरीबों का कल्याण करना है।